नमस्कार आप सबी का बहुत बहुत आपका स्वागत है अबिनिन्दन हैए एक बहुत बड़ी जर्णी ते करने के बाद एक बहुत लंबे इंदिजार के बाद वो दिन आ करने में हमने बहुत चंगर किया है कट आफ करो करने के साथ साथ admission होगा कि नहीं होगा इस पर भी बहुत माथापच्ची हमारी रहती है लेकिन इसके साथ-साथ आपको अभी बताना जरूरी है कि अगर आपका के अभी कार्य परिशत्त की उसमें इसमें हो नाइनटीन से सब्सक्राइब है लेकिन अभी और गगाने इस वीडियो को देखेगा हम चीजों को बता रहे हैं अभी विद्यार्थियों के अडिमिस्ञ चल रहा है एडमिशन का मतलब यह है कि लगभग मैक्सिमम सीटे हर एक कोर्स में भरी जा रही है लेकिन ज्यादा सीटे भर भी गई है बीए के भी एडमिशन चल रहे हैं बीए की भी सीटे बहुत ही जल्द भर जाएंगी तो एक तरीके से यह क्यास लगाए जा रही है कि आपका एडमि की हो रही है साथ-साथ कॉलेज वालों की भी बात होगी जब एडमिशन इसका क्लोज हो जागा तब आप सब की क्लाफेज स्टार्ट होगी लेकिन अभी इलहाबाद विस्विद्दाले के जो आर्ट्स फेकलिटी के जो डीन है उनकी तरफ से एक नोटिस जारी हुई है उन हुआ अभी मीसन हो रहा है लेकिन दिख रूए हैं उनको अपर जाना चाहिए यानिव कि आप अपनी वेवस्था यहां पिकरिए अपना रूम खोजिए अपना रहने की आप वेवस्था करिए क्योंकि सभी चात्रों को तो चात्रवास मिल नहीं जाएगा सभी बच्चों को चात्रवास नहीं मिलेगा यहां पर आ रहे हैं एक नया सहर है एक नई जगहां है लेकिन आप अपने सपनों को लेकर आ रहे हैं यहां पर आपको बहुत अच्छे लोग भी मिलेंगे और बहुत बुरे भी लोग मिलेंगे यह हर जगहां की बात होती है जहां भी आप जाते हैं यहां पर दो टाइप की लोग हो जैसे सिक्के के दो पहलो होते हैं वैसे इसके भी दो पहलो होते हैं यह आपको अच्छे ल लेकिन इस सपने को हम जीते हैं सपने को जीने के साथ साथ हम इसके विसे में सोचते भी और सोचना लाज़िमी भी है और इसी जन्रिकुता करके हम प्रयागराज कि धरती पर आते हैं लेगिन सबसे बड़ी बात यू होती है कि हमारा सामना जब किसी ऐसे इंसान से होता है जो हमको demotivate करता है तो हम अपने उस उर्जा को नकारात्मक दिशा की तरफ खीशते हैं लेकिन आपको हैरान परिशान नहीं होना है इलाबाद विस्विदाले की विश्विश्य में बहुत सारे दिखाई देगी एक्जाम पर आप लीजिए आपके सामने मैं खड़ा हूँ मैं विस्विद्दाले में बहुत दिन से हूँ अब जब आप मेरे विस्वे में किसी और से पूछेंगे या किसी और इंसान को आपको कोई बताएगा तो उसके अलग-अलग perception होते हैं कोई इंसान आपको बहुत अच्छा बताएगा हो सकता है कि आपको ऐसे इंसान मिलें जो बहुत खराब बताएं हो वह भी आपके जैसे थे वह भी आपके जैसे फर्स्टियर में आये थे वह भी आपके जैसे इस वीडियो को देख करके सीख करके बड़े हुए और सब की बात नहीं करकें लेकिन कुछ लोग तो ज्यादा समझदार हो जाते हैं तो उसके बाद वह अपना एक धार्णा बना लेती हैं और वही धार्णा वह आपको सीधे साफतर बताते हैं जो इंसान आपको जैसा बताएगा आप उस इंसान के विश्य में वैसे हीमिज रखे रहते हैं अभी PCS यह का रिजल्ट आया है उसमें इलहबाद विस्विदाले ने बावन सेलेक्शन दिये हैं यानि कि 52 स्टुडेंट इलहबाद युनिवर्सिटी के कैमपस से हुए है जो जज़ बने हुए है इलहबाद विस्विदाले के छात्यों की होड लगी रहती है लाइन लगी रहती है असिस्टेंट प्रोफेसर की वेकनसी फाइनल होती है उसमें विलहबाद विस्विदाले के छात्र छात्राओं का पर्चम लहराता है तो यही बात ठीक आपके साथ है आपको जो इंसान जिस एक नॉर्मल सा छात्र था वो भी आपके जैसा ही एक अंजान युवा था जो कि इलहाबाद की नगरी में आया था लेकिन वो भी किसी की सिखाने पढ़ाने पर आ गया और उसका भी बदल गया लेकिन हां यह हूमन नेचर होता है जब इंसान का काम निकलता है तो इंसान बद करता है वैसे ही आपको अपनी धायना बनानी है आप अच्छा सूचिएगा आप सकरात्म सूचिएगा अपने आपको कभी आप अकेला महसूस मत करिएगा हम यह आप से वादा करते हैं आप आईए आप अच्छे सुरूम ढूड़िए आप सारी चीजे करिए हम भले ही व्य बहुत कुछ होता है तो आप व्यक्तिका अस्तर पे सोचते हैं और सब्सक्राइब किसी इनसान को जज करते हैं हम आपका रेप्लाइव नहीं दिये तो आप सोच लिए कि बहुत ज़ादा स्मार्ट बन रहा है हम आपके सवाल का जवाब नहीं दे पाते तो कहते हैं कि बहुत गमंडा गया ऐसा कुछ नहीं है सब हालात है और हालात इंसान को बदल देते हैं कभी-कभी हालात के साथ साथ इंसान को डलना भी पड़ता है लेकिन सबसे जरूरी बात यह है कि आपके साथ जो इमांदारी से इंसान काम करके लगा हुआ है अगर वो अभी आपके साथ यवादा कर रहा है कि वो आपका साथ हमेशा देगा तो मैं यवादा करता हूँ कि मैं आपका साथ हमेशा रहूंगा हमारी टीम आपके साथ हमेशा रहेगी लेकिन हां किसी इंसान के विशह में किसी विश्विदाल आप जब इस सहर में आते हैं और जब इलहाबाद विस्विदाले की उस इमारत को देखते हैं तो एक अलग सा जूस आता है मैं वैसे ही बता रहा हूं जैसे आप इससे में फिल कर रहे हैं वहीं विस्विदाले ने बहुत कुछ दिया है और इसी वजह से में विस्विदाले के विशय में हमेशा आपको मुटिवेट करने का काम करता हूं बाकि कुई कुछब हम बोलता उससे मुझे वह जरास भी फरक नहीं पड़ता और उस आप को भी फर्क नहीं पढ़ना चाहिए लेकिन हां इतना हम जानते हैं साज को कभी आज नहीं है और क्या हार में क्या जीत में किंचित नहीं भैभीत में करतव पत्थ पर जुड़ड़ा यह भी सही वह भी सही वर्दान नहीं मागूंगा हो कुछ पर हार नहीं मानूगा तो पस यहीं आप से निवेदन है कि अगर आप अपने माबाप की सपनों को लेकर इलाबात की नगर में आ रहे है है तो अब आज आईए और अपनी आप रहने सहने रहने खाने की विवस्था आप करिए कमरा लीजिए कमरे लेने के साथ साथ आप सारी चीजें करिए लेकिन हाँ कभी भूलिएगा ना हमारा आपका साथ हमेशा बना रहेगा स्लिबस से लेकर के कहां रहना है कहां आना है कहां जाना है यह आपकी मर्जी है लेकिन बताने का काम हम जरूर करेंगे आपको कहां जाना है आपको इंडॉल्मेंट कैसे करवाना है आप यहां पे अकेले नहीं है आप कभी भी अपने आपको कलम मैं महसूस करिएगा क्योंकि आपने प्ल बताना है आप अपनी पढ़ाई की सुरुवात कैसे करें उसके विसे में बताना है और आपको कोई भी समस्यागर हो रही है आर्थिक रूप से सैच्छिक रूप से राजन्यातिक से समाजिक रूप से किसी भी अस्तर की समस्य हो रही है तो आप बेजिजग अभिनो दवेदी से कह सकते हैं हमारी टीम और हम इतना समर्थ हैं कि आपकी सारी समस्याओ करने राकरण हम खुद कर सकते हैं, लेकिन हाँ कभी भी बहभीत मत हुईएगा, जीवन है, जीवन में अच्छे और बुले का संगम मिलता रहता है, कभी आपको बहुत अच्छे लोग मिलेंगे, कभी आपको ब्रहमित करने वाले बहुत तमाम लोग मिलेंगे लेकिन हाँ आपका विश्वास अगर अटल है तो आप कभी भी नहीं भटक सकते और यह हमको पूरा विश्वास है कि आप एक बहुत अच्छे छात्र हैं आप अपनी मात्र संस्था के प्रति हमेशा इमांदारी बरतेंगे और इलहबाद विश्विद्दाले को पुना उस बुलंदियों पर पहुचाने के लिए हम काम करेंगे और वही कहते हैं कि पुराने लोगों की बात जाने दीजिए अब नई पीड़ी आ रही है तो हमें निर्तित करना है हम बदलेंगे युग बदलेगा हम बद बंदन करता है एक सांदार एक खूपसूरात और एक प्रतिष्टिस वित्विद्दाले में आगे